chapter 3 classes in python देख रहे हैं अब हम बात कर रहे हैं built-in class attribute built-in class attributes क्या होते हैं देखे built-in class जब भी python की हम बात करें तो python class जितनी भी python class है उनके पास कुछ built-in यानि के अपने आप बने हुए attributes होते हैं जो उसमें inbuilt हो रहे हैं और उसको हम dot operator से access कर सकते है किसी भी ऐट्रिबूट जैसे बाقی अट्रिबूट हम . से करते हैं ना class का नाम . attributes एक्रिबूट क्या हो सकते हैं method हो सकता है या या आपके जो अपने data items दी हैं वो हो सकते हैं तो हम class का नाम लेकर . करके इनको access कर सकते हैं फिर हम class का object बना के success कर सकते हैं इसके अलावा हर एक python class के पास built-in attributes भी होते हैं जैसे dict ये बताता है कि dictionary कौन से dictionary है जो class की name space को रख रही है उस dictionary के बारे में बताता है doc करेंगे आप हर जगा देखें double underscore है फोड़ीशी space दिखरी होगी इसके बीच में सभी के बीच में ये doc क्या करता है ये class की documentation string जिसे हम doc string भी कहते हैं वो return करता है अगर मारीच बाइचान साब में class के लिए कोई doc string नहीं बना के रखी है तो ये none return करेगा कुछ भी नहीं ऐसी अगर आप ये name अगर इस तरीके से name को जानना चाहेंगे तो आपको class का name बताएगा ये module अगर आप इस तरीके से करेंगे ये module तो ये क्या बताएगा ये module name बताएगा जिसमें class defined है in which the class is defined ये जो attribute इसको हम इसी को main कहते हैं interactive mode में basis बेटे basis क्या करता है जितनी भी empty tuple possibly empty tuple है खाली tuple जो base classes में है और जिस तरीके से वो आई है occur होई है produce होई है base class list में इसके बारे हम जानेंगे inheritance में और अच्छे समझ में आएगा आपको ये क्या है basis का मतलब होता है base class के बारे में कोई जानकारी मिल रही है अब फिलाल ये समझ दीजे आप तो जो जो भी हमने पहले चीजे देखी है चलिए कोशिश करते हैं कि ये जो built-in attributes है उनको जानने कोशिश करें हमें class test बना रहे हैं ये जो है रहे ये डॉक स्ट्रिंग है तो हमने क्या किया कि class एक test बनाई उसमें लिखा ये एक sample class है जो built-in attribute को दिखाएगा ये आपका comment भी मान सकते हैं आप इसको roll number आपने एक दिया marks आपने 75 दिया अब आपने एक def किया ये basically constructor बनाया आपके self यहां किया comma roll number comma marks जो भी इसमें जब initialization होगा जब आप object बनाएंगे तो roll number इसके पास सला जाएगा और marks इसके पास सला जाएगा फिर display करेंगे display में कुछ भी नहीं दिया self अपने आप आता है self दे दिया यहां पर self जैसी roll number प्रिंट करेंगे self.roll number तो roll number प्रिंट होगा marks के आगे marks प्रिंट होगा यहां तक ठीक होगा अब हम क्या करेंगे print करेंगे test.doc मुद्द test.doc कर रहे test.name, test.module, test.basis, test.dict तो जब यह result आएगा तो test.doc क्या आएगा कि आपने जो doc string देखे रखी है यह doc string आएगी आपकी यह ना doc string होगा ठीक है इसके बाद आपका जो second होगा उसमें जो test.name नाम क्या है तो test क्योंकि नाम है basically यह क्या है test ही तो नाम है class का तो class का नाम देदेगा यह ऐसी आप module बताएगे तो यह main module में है ऐसी basis बताएगे तो अभी खल खाली है कोई base class नहीं है तो यह कुछ बताएगा नहीं ऐसे DICT बनाएगे तो डिश्टरी यह सारी बताएगे जैसे मैं आपको बताया था module, main, display और कोई function होगा display किस जगह पे address क्या है उसका यह address बताएगे यह सारा key value pair में चला आ रहा है ऐसी आपका module main है display function यह है और rule number one है marks यह है तो key value pair में है यह इसी तरीके से आपका आगे doc है यह samples जो भी document document string है इसमे init जो function है वो किस जगह है यह आपका hexadecimal address दे दिया है इनोंने उसके बाद हम देखते है DEL अब आपने जब init से बनाया याने constructor बना आपकी class बनाई object भी बना दिये अब वो object या instance destroy होने वाला है इसको हम destructor कहते है इसको destructor कहते है जब आप कोई event करते हैं शादी बया करते हैं या कोई ऐसा वर्डे वगरा करते हैं बहुत सारी चीजों के इंतिजाम करते हैं लेकि जब वो वर्डे वर्डे खता हो जाता लोग चले जाते हैं तो उसके बाद आपको कुछ काम करना होता है कि चलो ये वापिस करना है ये घर पे पहुंचाना है ये बजगा इसका क्या करना है वाब्जेक्टर का काम होता है तो ये मेतड क्या कॉल करेगा जो भी अब्जेक्ट होगा dot dl ये आपका डिस्टर है और साथ में सैल तो जब भी आप ये dl को इंवोक करेंगे या जब ये इंवोक होगा जब भी मौडिूल डिलीट हो रहा है जैसे आप जब कर प्रोग्राम का execution हो गया उसके बाद यह चीज़े खतम होगी तो एक और global variable जिसको जो reference होता है del method से तो वो already delete हो गया है और या फिर process में होगा delete होने के तो ज़रा इस class जो हमने test देखी इसके तो समझते हैं कि कैसे जो instance है t1 किस तरीके से जाएगा आप माली जो del t1 करते हैं तो यह command क्या करता है यह सीधा t1.del इसको नहीं call करेगा आप यह समझ रहें कि direct t1. यह हो जाएगा पहले जो reference count है उसको decrement किया जाएगा इस t1 के लिए पहले count decrement होगा एक से फिर यह dl call होगा जब t1 का reference count zero पे हो जाएगा यानि कि आप में कहा ना यह मेरा यह सामान वापिस हो गया यह जो सामान कहीं से लेके आये थे किसी tent house से लेके आये थे यह किसी से मांगा था यह सारा जब complete हो गया t1 के सारे reference count है t1 जिस जिसका refer कर रहा होगा वो सारे जब zero हो जाएंगे तब तब जो यानि कि जितने भी t1 reference कर रहा हो वो सब delete हो जाएंगे तब यह housekeeping का काम होगा str यह क्या चीज है यह भी एक बड़ा special function है जो आपको क्या देने वाला है जो objects के string representation है वो आपको देखाँ basically function क्या call करता है यह object जो भी object बनाएंगे आप class का dot यह str cell अगर class में इस तरीके का method है तो python इसको call करेगा जब भी आप str call करेंगे यह आप को print statement यह अगर call करते हैं तो यह str built-in function है अगर यह print statement के साथ आप दे रहे हैं तो यह informal string representation object का compute करेगा अब यह आप इसको समझेए कि अगर हम class test के तहती इसको देते हैं तो कैसे होगा जैसे आपने कहा कि एक class हम दे रहे हैं test यहाँ आप कुछ भी लिखें नदब variable वगरा data item वगरा लिख लें उसके आपने कहा def str self तो यहाँ पर अपने इस में return करा दिया hello how are you तो अब जैसी आप एक इस class का object बनाएंगे t और print t करेंगे तो यह आपको यह print करके देदेगा यह वाली चीज जो string तो जैसी आप print t कर रहे हैं क्या होगा python क्या करने वाला है वो str t को call करेगा ताकि t का string representation जना जाए और string representation कि इसमें दिया हुआ str में अगर str method है तो वो सीधा t.se अंडर्सकोर अंडर्सकोर ऐसे बताता हूँ t.undersकोर अंडर्सकोर str को call कर लेगा तो जो भी string इसको मिलेगी उसको वो print करेगा जो str के अंडर होगी प्राइवेट मेंबर्स प्राइवेट मेंबर्स का मतलब क्या है हमने देखा data heading देखी थी उसमें हमने discuss किया था कि public भी होते हैं प्राइवेट भी member होते हैं तो ये limited support के लिए होते हैं अगर class की बात करें तो class के अंदर function होते हैं जो data member को access करते हैं class के बाहर भी ऐसा हो सकता है कि आपको class के अंदर की चीज़ है किसी और class से या किसी और बाहर से class के अंदर की चीज़ चाहिए होती है तो अगर बाहर से चीज access ना हो पा रही हो तो उसे हम कहते हैं वो अंदर private है, उनको हम access नहीं कर सकते हैं चाहे वो data हो, चाहे method हो वो केवल उस object के अंदर से ही call हो सकते हैं, access किया जा सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि कोई attribute आप hide करके रखें इसको आप कैसे implement करेंगे अगर आप hide करना चाहते हैं किसी member को तो उसके लिए python क्या देता है आपको उसका नाम होता है name mangling name mangling का मतलब क्या है उस नाम के आगे दो हम underscore देते हैं underscore, दो underscore और उसके बाद एक से ज़ादा no more than one trailing score no more than one, यन्याने एक से ज़ादा आप underscore नहीं देंगे trailing underscore तो जो भी ऐसी चीज़ दिखाई देगी उसको समझा जाएगा कि ये private है जैसे आपने ये underscore underscore pvt दिया underscore underscore pvt एक बार underscore बाद में आया तो ये इसको हम कहेंगे कि ये name जो नाम है ये mangled है ये अपने आप private member की तरह treat होगा लेकिन अगर आपने underscore underscore के बाद यहां पर pvt के बाद दो-डो underscore लगा दिये यहां किवाल एक लगा यहां दो लगा दिये तो ये दोरों गलत हो जाएंगे तो जैसी ये name ये mangle attribute आएगा तो python क्या करेगा वो transform करेगा इस नाम को एक single underscore से और साथ में जो नाम है उस class के अंदर जैसे मैं आपको समझाता हूँ एक class है TEST हमने का weight 89 है और blood grow आपने B plus किया है अब आपने का underscore underscore दे दिया underscore underscore का मतलब क्या है CDC बात यह है यह private member है आपने का यह done होगा तो जैसी आप अगर आप इसकी directory देखना चाहते है तो आप देखेंगे कि जो यह BP यह BP है अगर आपने यहाँ prefix किया है दो underscore से तो अगर इसकी directory प्रिंट कराना चाहते है क्योंकि हर चीज़ डिरेक्टरी structure में बनती है तो आप देखेंगे डॉक इनिट और यह module तो आपका आए गई आएगा वेट आएगा यह blood group आएगा साथ ने आप देख रहे हैं यह test के साथ इस class का देखेंगे underscore test underscore underscore dp यह आपको बताएगा कि हाँ यह भी है जो कि आपका member कौन सा है वेट और blood group तो यह आपके public member हो गए यह private member यहाँ दिखा रहे है आपको data hiding data hiding अगर आपको encapsulation या capsule के अंदर चीज़े रखनी है और बहार से उसको अलब दिखाना है तो आपको data hiding करनी पड़ेगी और उसका जो encapsulation करने का तरीका है वो data hiding से के जरिये ही जाता है तो python इस तरीके से मतलब बहुत forcefully enforce नहीं कर रही है data hiding को इस true senses में नहीं है जो python का जो approach है कि encapsulation हो इस बहुत बहुत सीधा है private data member मत use करो कोई private तो इसमें चीज़ होती नहीं है जैसे मैंने आपको बताया कि python में पिछ private होता नहीं है लेकिन अगर आपने किसी चीज़ को double leading underscore से कर दिया ऐसे ऐसे करके कोई यहाँ पर आपने कोई नाम लिख दिया तो आपने कहें दिया कि देखें यह जो चीज़ है यह केवर class के अंदर ही यूज होगी python एक बहुत dynamic language है तो आप attribute और method dynamically भी यूज कर सकते यह important बात है पहले वाली C, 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 C टरस प्रस और Java वागेरा में आप जब attribute और attribute अड़ करते थे हैं वो class के अंदर होती थी dynamically add करना बड़ा मुश्किल था यहाँ पर आप dynamically add कर सकते हैं तो आप यह जो example में आपको बताना जा रहा हूँ यह वाला health profile इस में देखेगा यह pulse है इस pulse को हम dynamically add कर रहे हैं health profile में इस h1 कितरू समझेगा इसको हमने क्या क्लास health profile किया pass इसका मतलब यह health profile class खाली छोड़ी पास का मतलब कुछ भी यह नहीं दे रहे हैं लेकिन आपने कहा health profile यहाँ पर आपने एक object बनाया है h1 और h1.pulse करके 75 दिया pulse तो इसके अंदर ही नहीं लेकिन फिर भी आपने h1.pulse create कर दिया इसका मतलब यह है कि encapsulation जब भी की बात करें python में तो आप implementation detail के बारे में बिल्कुल चिता ना करें यह भी better नहीं करता है कि जो attribute है उसका public access है या private access है अगर आपने बस leading underscore डाल दिया इसका मतलब वो private हो गया अ क्योंकि वो under name mangling दो underscore के द्वारा आपने रखा है उसको तो अगर आप access करेंगे जो hidden attribute है इस तरीके क्यों तो आपको error दिखाएगा यह python एक example देखिए health profile का इसमें हमने weight दिया blood group दिया और इसको बना दिया private member अपने init में कहा self. यह वाले के बारे में hidden attribute यहां पर अपने hidden attribute दे दिया डिस्प्ले करना चाहा बीपी और डिपी डिस्प्ले बीपी करना चाहा था self print dot print self dot underscore underscore बीपी तो आप जब health profile बनाएंगे मतलब आपने यहां पर क्या किया एक object बना दिया object से आपने dot बीपी कॉल करने की कोशिश की अब जरा इसको अगर इसको करेंगे जरा traceback अगर करेंगे जो भी कितने जितने call किया गए तो fall यह file input line 1 in module gt attribute error example instance has no attribute underscore underscore बीपी right अब देखिए क्योंकि h dot display bp यह एक hidden attribute है h dot bp आपने क्या कि एक object बनाया उस object से आप यह underscore underscore bp access करने की कोशिश कर रहे हैं बाहर बाहर करने की कोशिश कर रहे हैं तो यहां पर यह क्या बोल रहा है hidden attribute इसका मतलब क्या हुआ अब आप इसका पतलब समझें कि यह हुआ क्या है हमने कहा कि हमने का object बनाया object से हमने direct इसको call करने की कोशिश कर ली लेकिन आप बोलेंगे कि यह तो call हो सकता है private member तो अगर आपने हैं इसको access करने की कोशिश की है तो क्यों नहीं हो रहा है access आप देखिए इस member को आप कभी directly access नहीं कर सकते इसके through आपको function में जाना पड़ेगा function इसके access कर सकता है function के वले इस private member को access करता है इसलिए आपको error आजाएगी तो क्या तरीका होगा किस तरीके से bp को हम call करें उसका भी तरीका है आपने इस class में देखा कि जब भी आप underscore bp क्योंकि यह private दिया है इसलिए error मैं इसे जा गया जब भी इसको हम class के बाहर access करने की कोशिश करेंगे class के अंदर तो यह print display वाला function से access करी दा है अगर आप import भी करना चाहें from जो भी module से सारे import करना की कोशिश करेंगे तो जो double leading underscore हो तब भी import नहीं होंगे लेकिन तरीका क्या है private member को access करने का उसका तरीका य अब इसको access कर सकते हैं तो आपको ज़रूर सोच रहे होगे कि यह तो private था इसको कैसे access कर लिया तो क्या यह private members actually hidden है इसका मैं उतर देना चाहूंगा नहीं साहब यह actually hidden नहीं है तरीका थोड़ा जैसे आप सीधी तरह काम करते हैं थोड़ा सा way out जाके काम कर रहे हैं लेकिन आप access कर सकते हैं जो यह तरीका बताया है Static methods क्या होते हैं? Static method बहुत important होते हैं जातक कि बागी languages का सवाल उतमे static बहुत important है इंटर्वी अगरे में पूछा जाता है और उसका use भी बहुत होता है Static method या function किसी भी Python class में वो method होते हैं जो usual convention निलेंगे वतलब जिस तरीके से हम call करते हैं तो जिस तरीके से हम कहते हैं जो self होता है वो पहला argument होता है ये किसी भी तरीके के फॉक्शन, just like any other function लेकिन ये call कर सकते हैं आप बगेर object बनाए हुए सबसे important बात समझ देजिए कि ये static method ऐसे होते हैं जिनके लिए आप object बनाके call करने के आफशकता नहीं है इसलिए इनको हम static कह रहे हैं ये static है क्योंकि ये class को belong करते हैं ये किसी object के लिए object को belong नहीं कर रहे है they don't use the object self at all क्योंकि self का मतलब क्या हुआता है कि अगर हमने 100 object बना दिये तो हमको 50 वा ढूड़ना है सतरवे पर काम कर रहे हैं तो self का मतलब है कि self 70 वा दिखा देगा कि मैं 70 वे पर काम कर रहा हूँ static method का मतलब ही होता है ये पूरे class के लिए बना होता है तो सारे object इसको deal कर रहे होते हैं तो अगर आपको static method declare करना है तो normally इसको declare करना है लेकिन थोड़ा उसके पहले आपको कि इस static से दिखा देना है इसको याने आप इसके आगे लिखेंगे add the rate static method क्या लिखेंगे add the rate static method राइट तो आप बोलेंगे कि static method फिर बनाते क्यों है होता क्या है कौन से ऐसे होने चाहिए जो static method होंगे जो भी self variable को reference ना कर रहे हो या करना चाहते हो जिसकी जरूरती नहीं है वो सारे के सारे आपके static method होते है मैं example बताता हूं आपको हमने यहाँ class लिखा test यहाँ पर हम लेका add the rate static method और हमने कहा यहाँ पर def यह function हमने बनाया display test यहाँ लिख दिया this is a static method अब देखिए हम इसका कोई भी object नहीं बनाएंगे इस class का नाम लिखेंगे और dot करके display test call कर देंगे बगर object बनाएं यह अपने आप आपको यह चीज़ दिखा देगा अब इस example में आप देख पा रहे हैं कि जो display test है इसमें कोई भी self पहला argument नहीं है किसी भी function में आप manager से कहा था कि self अपने आप जूड़ जाता है यह पहला argument होता ही होता है इसमें इसका मतलब यह है कि display test में इसका कोई ऐसा object नहीं बनाया आपने जो इसको call करेगा तो आप जैसी यह add the rate static method देखेंगे हम जान जाएंगे कि यह object पे dependent नहीं है object के states पे dependent नहीं है जब भी आपने declare कर दिया किसी method को static तो argument जो भी आप pass कर रहे हैं तो वो बिलकुल वो ही argument receive करता है जो इसे आपने भेजे है जो भी static method है वो आपको क्या return करेगा आप return की बात कर सकते हैं वो return करेगा जो भी उसके अंदर आपने statement दिये होंगे बगर किसी change की तो ये function सारे के सारे जो object है और जो class itself है class भी और सारे objects भी objects कितने हो सकते हैं infinite class कितने भी objects बना सकते हैं instance बना सकते हैं तो class और object दोनों ही access कर पाएंगे इसे क्योंकि ये बिल्कुल sub के लिए एक जैसा बना हुआ जैसा आपने कहा class test बनाया और यहां पर add the rest static method दिया आपने कहा def square x तो test.result में आपने x square कर दिया तो x square क्या हो रहा है एक्स जो भी डालेंगे उसका square डालेगा तो आपने क्या किया इसमें object नहीं बनाया अभी सीधा इस test से ही call कर लिया इस function को square 5 अब जब test.result आप ढूनने की कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे 25 आएगा आपका ऐसी जब आप test इस तरीके से dot square call करेंगे इस जगरी तो दिखें अब यह call करेंगे dot square 6 तब भी यह आपको 36 दिखाएगा. अब हम जब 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 इसका object बना लिए t1 अब तो यह direct test से call किया था देख सीधा class के नाम से call किया था अब हम जब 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 करेंगे एक object बना लिए अब इससे square function को call करें t1.square2 और फिर इसका t1.result देखिए क्या आता है? वो रहाएगा तो चाहे class से call करें उसे चाहे हम instance से call करें या object से call करें, result सेंव रहेगा इसलिए static matter अब garbage collection की बात करने यानि कि जब आपका सब काम होता है तो साथ इजिन में automatically करती है, चाहे allocation हो या de-allocation हो memory का या जब आप कुछ variable बनाएंगे, function बनाएंगे तो आपकी memory में, चाहे रहम हो उसमें आपकी कुछ न कुछ जगा आए, store कर ले, मतलब जगा उसके लिए assign हो जाती है तो आपको इसको de-allocate करना, de-allocate करना, free de-allocate करना, इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है जैसे आप C or C अच्छ ने खुद memory assign करते थे, खुद memory को clear करते थे, new, delete आपको यादो का new, delete, ऐसी kellock, mallock और free, ये सब करते थे, तो python क्या करती, क्या है आप बोलेंगे, automatically कैसे कर रही है दो strategy इसमें लगाए जाता है जो memory allocation reference है जिसने counting होती है उसके बाद automatic garbage या collection होता है, जो भी memory है, उसके cleaning होती है, cleansing होती है एक तो reference counting है तो version 2 के पहले python interpreter क्या करते थे ये reference counting करते थे जो भी memory management के ने होना चाहिए reference counting का मतलब यह होता है कि कितने बार number of times एक object refer हो रहा है दूसरे object के द्वारा python का जो garbage collector है वो किस तरीके से चलता था, program execution के समय चलता था, और यह तब activate होता था, जब एक object reference count हो जाए 0 जो garbage collector है, तभी execute होता था या trigger होता था, जब आपका reference point 0 हो जाए क्योंकि जो object जिसको refer कर रहा है या object जहां-जहां काम कर रहा है वो number change होंगे, जैसे ही जो, क्योंकि एक आपने दिया फिर alias बना दिया, फिर एक बनाया है, उसकी दूसरी memory बना दी, तिसरी memory बना दी, तो हर बार यह reference change हो रहा है तो object का जो reference count है, वो increase होता है जब भी उसमें नहा नाम दे रहे हैं या फिर वो किसी list, tuple, or history में जा रहा है तो object का reference count कम होता है जब भी delete होगा, del से, del से या फिर वो reassign हो रहा है या वो उसका reference scope से बहाँ चला गया जब भी object का reference count 0 पहुंचता है तो python इसको automatically collect कर रहे है आप देखिए, ये code है x equal to 50 दिया है, इसको समझ येगा जो जो मैंने बोला यहाँ पर हमने एक object बनाया x और इसको 50 से bound कर दिया फिर हमने क्या कि ए x को y से assign कर दिया तो अब क्या होगा, जो reference count है वो बढ़ गया एक 50 के लिए एक और reference count हो गया यहाँ एक्स भी 50 को कर रहा है y भी 50 को कर रहा है reference अब आपने क्या किया कि y को फिर से z0 कर दिया तो आप एक और reference count बढ़ गया लेकिन आप deluxe किया आपने तो जो reference count है 50 का वो कम, वो खतम हो गया इसी तरीके से y equal to 10 कर दिया तो y 50 को point कर रहा था y 10 को point करने लगा तो एक और reference count 50 से कम हो गया तो यहाँ बढ़ने लगा plus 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 जिसे माली जी थी हो गया एक था यह दो हो गया तीन हो गया यहाँ पर यह दोनों चले instance आपका destroy हो रहा होगा यह clean up के लिए, cleaning के लिए जो memory resources है कोई भी object use कर रहा है उसके लिए काम हाता है जो reference counting है बहुत efficient है लेकिन थोड़ी सी इसमें कोई चीजे थी एक इसमें जो caveat है वो यह है जो छुपी चीजे है कि अगर reference cycles बन गई मैं x y को कर रहा है y x को कर रहा है और यह इस तरीके से एक cycle बना रहा है reference cycle क्या होता है इसका मतलब यह है कि there is no way to reach an object but its reference count is still greater than 0 नहीं कि वो x भी नहीं है y भी नहीं है लेकिन फिर भी इसका reference count 0 नहीं आ रहा है अगर आप reference cycle देखना चाहते है तो आप क्या करिए एक object बनाईए जो अपने आपको refer कर रहा है देखिए बहुत simple example है आपने एक reference cycle करके function बनाया इसमें x को खाली दिया अब x में आपने append कर दिया इसी x को खाली है यह खुद को append कर रहा है यह reference cycle हो गया इसमें जो reference cycle बन रहा है यह वाला जो reference cycle बन रहा है वो object x create कर रहा है जो अपने आपको ही refer कर रहा है इससे ना अपने आपको ही तो refer कर रहा है x खुद को refer कर रहा है तो x अपने आपको clear होने वाला नहीं अगर आप return भी करते हैं तो यह ऐसी memory मना देगा x के लिए is using to be held on to until the python garbage collector is involved this will cause the memory that x is using to be held on to until इसका मतलब यह हुआ कि x के पास क्या है कि memory तो है अब आप जब तक invoke अपने आप नहीं करेंगे python garbage collector को python garbage collector नहीं सबच पाए वो तो उसको पास तो refer रहा है यह तो self-referencing हो रही है अब second जो चीज आती है अब हो है automatic garbage collection इसमें क्या होता है यह एक basically इसको हम schedule activity की तरह रखते है python में python इसको schedule activity की तरह रखते है और python किस तरह के शेडूल करती है उसका होता है कि एक threshold होता है कि object allocation कितना हो रहा है object de-allocation कितना हो रहा है कितने object बन रहे हैं object जो free होए जो भी object मतलब जरूरत नहीं है उनकी python उन्हें delete कर देता है चाहे वो built-in type हो चाहे वो class instances हो उसे हम कह रहे हैं garbage collection जब जो allocation किये और minus जो number of de-allocation है जब allocation minus de-allocation यह अगर उस threshold से ज़ादा हो गए तो अपने आप garbage collector चल जाएगा और जितने भी block of memory है जो unused है उसको फिससे reclaim कर लिया जाएगा यह ठीक है साथ अब चला दीजे जितने भी unused है उसको हमें वापिस दे दीजे वन्हाँ OS को वापिस दे दीजे अब आराम से जो threshold है नहीं object का inspect कर सकते हैं जान सकते हैं एक GC module है यह GC का मतलब भी है garbage collector और पूछ सकते हैं यहाँ पर जानके कि garbage collection का threshold क्या दिया हुआ है यह ध्यान रखेगा कि automatic garbage collection नहीं चलेगा यदि python device out of memory जा रही है उस case में नहीं चलेगा तो इस case में आपका application बारबर error throw करेगा उसको आपको खुद handle करना पड़ेगा याने कि आपका application crash होने की संभावना है और जो automatic garbage collection है यह तब होगा जब एक से मतलब more occurs more for the number of free objects than the size of objects जान रखेगा कि automatic garbage collector यह जादा जितने भी free objects है उनके लिए चलेगा size के लिए नहीं उसके इसाब से चलता है कितने numbers है तो हमने देखा किया इसमें सबसे पहले name spaces की बात की अब अगर इसको मैं इस तरीके से बताऊं कि जो objects का नाम है या यह mapping करें नाम का object के साथ जैसे built-in names हो सकते हैं global name हो सकते हैं किसी module में या local name हो सकते हैं function के अंदर scope के बार में हमने बात की यह वो जगा होती है जहां पर name space को आप directly access कर सकते हैं एक python में जो भी आप store कर रहे हैं कोई भी data store कर रहे हैं वो किवल एक बार में एक ही को refer करता है जो scope है variable का वो उसका enclosing function हो सकता है या उसकी pre class के अंदर हो सकता है या file भी हो सकता है जो नाम होता है वो हमेशा name space को belong करता है जहां भी वो bound हो रहा है चाहे यहां function में चाहे class में या file में जिसको global pivot बनाया है आपने वो पूरे file पूरे आपके file level में access किया जा सकता है हमने LGB rule बताया था LGB rule का मतलब क्या होता है जब भी कोई नाम आता है execution में तो किस तरीके से search करेगा सबसे पहले वो local पे देखेगा वो local search करेगा जो भी def जो function statement है उसके बाद वो enclosing function देखेगा जितने भी ऐसे जिसे एक function है दूसा function है फिर इसमें देखेगा फिर इसमें देखेगा जितने इंक्लोजिंगे सब में देखेगा तो उसके बाद वो global पे जाएगा वो प्रोग्राम के इधर पे देखेगा कि कुछ global है क्या जो भी global modules होंगे या जो आपने global declare कि होंगे उसके बाद जाएगा वो built-in में जो भी python के built-in है उसमें चेक करेगा कि हमें मिल रहा है के नहीं मिल रहा है ठीक है जहार रखेगा कि class definition को आपको use करने से पहले ही देना पड़ेगा INIT की बाद की ये एक special method है ताकि हम जो members है class के उसको initialize कर सके constructor की तरह काम करता है self पहला argument होता है जो हमेशा हम pass करते है methods वो किसी भी class के method में self हमेशा होता है एक class object उसको हम use कर सकते हैं दो तरीके से या तो instantiate कर दें या attribute का reference दें जो class के attributes है वो class को belong करेंगे वो सारे object उसे share करेंगे instance attribute का मतलब यह होता है कि वो किवल object के पास होंगे class के पास नहीं होगे जो attribute है चाहिए वो data हो या method हो उसको हम dynamically add कर सकते हैं get attribute has attribute set attribute del attribute यहाँ पर object है यहाँ पर नाम है object नाम object नाम value object और नाम get attribute हम use करते हैं ताकि हम जितने भी attribute है उस subject को access कर सके has attribute का मतलब यह है कि वो attribute इसके अंदर आ रहा है के नहीं आ रहा है exist कर रहा है के नहीं कर रहा है set attribute का मतलब यह है कि हम set करना चाहरे attribute को किसी value से delete attribute का मतलब यह है कि हम किसी attribute को delete करना चाहरे उसके लिए फंक्शन्स यूज़ होते है DICT doc name module यह DICT का मतलब यह है कि यह dictionary बताता है जिसके the dictionary containing class name space यह dictionary के पर में बताएगा जो class के name space में होगी doc आपको doc string बताएगा अगर आपने class के अंदर कुछ लिखा हुआ है name आपको class का नाम बताएगा module बताएगा कि वो module name जिसके अंदर class को बनाया गया है basis आपको बताएगा कि वो एक tuple देता है जिसमें जो base class है जो आगे देखेंगे कि जो base class है उसके बारे बताएगा यह है कौनकोंसी base class है DEL यह यह तब execute होगा यह invoke होगा जब module को आप delete करेंगे STR क्या होता है यह आपको जो object का string representation दिखा देगा private members के वहला object के अंदर से access हो सकते है name mangling का मतलब यह है कि आपने दो underscore लगा दिया और नाम लिग दिया यह कोई भी नाम लिग दिया इसको आपकर एक underscore हो सकता है वो name mangling होगी इसको as a private treat किया जाता है static method का मतलब यह होता है कि वो ऐसा method जो class level में बनता है सारे object इसको share करेंगे class भी इसे share करेंगा self इसमें पहला argument नहीं होता है python दो strategy यूज़ कुरता है memory allocation की reference counting और एक automatic garbage collection reference counting और automatic garbage collection का मतलब यह है reference counting का मतलब यह होता है कितने बार object reference हुआ वो किवल count किया जाएगा जब object reference 0 हो जाएगा python अपने आप automatically garbage collection करेंगे और एक automatic garbage collection जो python 2.0 के बाद आया इसका मतलब यह होता है कि एक threshold देखा जाता है object allocation और de-allocation का जब जो allocation है और उसका जो subtraction है minus मतलब allocation de-allocation का difference है वो threshold number से उपर चला जाएगा तो garbage collector चलेगा और जो unused block है memory के वो claim कर जाएगा रिव claim कर दिये जाएगा तो यह हमने बात की classes की कैसे classes बनते हैं deal होते हैं क्या-क्या उसमें method और attribute होते हैं तो यह बात थी python में classes की बहुत शुक्राइब बहुत रहाएबने अबसे लिए